हेलो एवरिवन स्वागत आप सभी का टोपर्स प्राइम चैनल में इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास 11 की पॉलिटी का लास्ट चैप्टर विकास तो देखें विकास क्या है विकास से अभी प्राई संकुचित रूप में इसका प्रियोग प्राई आर्थिक विकास की दर् के संधर्ब में किया जाता है लेकिन व्यापक्तम अर्थ में देखें तो विकास, उन्नती, प्रगती, कल्यान और बहतर जीवन के अभी लाशा के विचारों का वाहक है इसमें आर्थिक उन्नती के साथ साथ जीवन की गुणवता में वी वरिदी को शामिल किया जाता है सतत विकास के उधारना के तहत आगामी पीडियों की आवशकताओं मे संसादनों के साथ, बिना सम जोता कि ये वर्तमान की पीडियों की आवशकताओं को पूरा खरने से हैं विकास की दरिष्टी से विश्व को तीन चरिणियों में बाटा गया है, एक विक्षित देश, विकास शिल देश वे अल्प विक्षित देश, ठीक है, तीन तरीके की देश बताएगे न, विक्षित देश जो पूरी तरीके से विक्षित हो चुके हैं, किसी चीज की कमी नही के लिए ओध्योगी की करण, क्रशी और सिक्षा की आधुनी की करण विस्तार के जरिये तेज आर्थी कुनिती का लक्षन निर्धारित किया और यह सिर्फ राज्य सत्या के माध्यम से ही संभव है अनेक विकास सिल देश जिसमें भारत भी एक था, ने विक्सित देशों की मदद से अनेक महत्व कांक्षी योजनाओं का सुत्तरपात किया विबिन हिस्सों मेश्पाच सेंत्रों की स्थापना, खनन, उर्वरक उत्पादन और कुशी तक्निकों में शुधार जैसी अनेक विरहत प्रियोजनाओं की माध्यम से देश की संपता में बढ़ होत्री करना व्यारतिक विकास की प्रिक्रिया को तेज करना था इस मोडल से विकास के लिए उर्जा का अधिकाधिक प्रियोग होता है जिससे इसकी कीमत समाज और प्रियावरन दोनों को चुकानी पढ़ती है विकास मोडल के आलोचना और समाज और प्रियावरन ने इस विकास के द्वारा जो कीमत चुकाई वो देखते हैं विकास सिल देशों के लिए काफी मेंगा साबित हुआ इसमें वित्तिय लागत बहुत अधिक रही जिससे वैद्दिर्ग कालिन कर्ज से दब गए बांदों के निर्माण और योगी गती वीद्य और खननकारियों की वज़े से बड़ी संख्या में लोगों को उनके घरों और शेत्रों से विस्थापन हुआ विस्थापन से प्रमप्रागत कोशल नस्ठ हो गया, उनकी संस्कृती का मिनाश हो गया क्योंकि विस्थापन से दरीदर्ता के साथ साथ लोगों की सामुद्राइक जीवन पदती भी खो जाती है विशाल भूभाग जो थे वो बड़े बांदों के कान डूब जाती जिससे प्रिस्थिती का संतूलन बेगाड़ता है उर्जय के उत्रोत्तर बढ़ते उपयोग से प्रयावन को नुकसान होता है क्योंकि इससे ग्रीन हाउस गैसों का उत्सरजन होता है तो विकास से जो है लाब भी होता है बट नुकसान भी होता है लोगों को वाईयो मंडल में ग्रीन हाउस गैसों के उत्सरजन की वज़े से आरक्टिक और अंटारक्टिक ध्रूवों पर बरफ पिंखल रही है प्रिनाम सरू बांगलादीश में मालदीश जैसे निमन भूमी वाले शेत्रों को डूबो दिने में सक्षम है विकास का फायदा विकास सिल देशों में निमनतर वरक्तनी तक नहीं पहुंचा इस कारण से समाज में आर्थिक एसमानता और बढ़ गई सर्वाधिक निर्धन एमवंची तबको की जीवन स्थर में कोई भी सुधार नहीं आया ठीक विकास की वेकल्पिक आवधारणा लोक्तांत्रिक से भागीता की आधार पर विकास की रननीतियों में स्थाई निर्नेकारी संस्थाओं की भागीदारी सुनिश्चित करना उपर से नीची की रननीती को त्यागते विकास की प्रात्मिक तार, रननीती के चयन, वैप्रीजनाओं के वास्तुएक कार्यान में में स्थानीय लोगों के अनुबोओं को महत्व देना तो उनके शान का उप्योग करने के लिए उनकी भागीदारी को बढ़ावा देना नियाय पूरण और स्तत विकास के अधारणा को महत्वदीना, प्राकर्तिक संसादनों को सुरक्षित रखने के लिए प्रियास के जाने चाहिए, हमें अपनी जीवन शैली को वदल कुन सादनों को कम से कंप्रियोग करना चाहिए, जिनका नमीनी करन नहीं हो सकता, विकास की म आपनी का एक तरीका क्या है मानक विकास प्रति वेदन, जिससे रख्राष्ट विकास कारेकरमबार शिक तोर पर प्रकाशित करता है, तो युद प्रति वेदन में साक्षरता और सैक्षिक प्सधर, आयू संभावीत और मात्र मित्या दिशे विभिन सामाजिक संकितों क्या अधार पर देशों का दरजा निर्धारित किया जाते हैं ठीक है ओके, कॉशन है फरस्ट, विकास से क्या तात्प्रिये है तो विकास क्या है उन्नती, प्रगती, कल्यान और बहतर जीवन जीने के अभी लाशा क्या है विकास है, विकास की अधारना थी, ये किस नियम पराधारित तो उपर से नीचे की नियम पराधारित है इसमें क्या आशा की जाती कि समाज में लाब जो है उपर से नीचे की और रिस रिस कर समाज के सभी निर्धन और वंचित वर्गों तक पहुंचेगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ रियलेक्ट्री में अगर देखे तो विकास का उदेशे क्या है अर्थ व्यवस्था में आत्मनिर भरतलाना और रोजगार में व्रिधी करना विकास के प्रमुक प्रतिरूप कौन से हैं तो बाजार अर्थ व्यवस्था के प्रतिरूप कल्यानकारी राज्य प्रतिरूप विकास समाजवादी प्रतिरूप या विकास का गांधिवादी प्रतिरूप ये मुख्य प्रतिरूप है ओके अखंड विकास की संकल्पना क्या है वर्तमान पीधी के दावे का भविश्य की PD के दावे के साथ संतूलन बना रहे यही अखंड विकास है ठीक है लोग कल्यानकारी राज्य है कल्यानकारी राज्य मात्र कर एक्तरित करने वाली संस्था न होकर क्या उनिजे सामाजिक सेवा प्रदान करने वाली संस्था होती है ठीक है ऐसा ये एक कथन का था GDH call उन्होंने क्या का था कि कल्यान कारी राज्य प्रतेक वेक्ति को न्यूंतन जीवन स्थर और समान अवसर परदान करता है तो ये का था GDH call ने आज विश्व विकास के किस मोडल का अनुसरन कर रहा है तो बाजार अर्थ व्यवस्था का मोडल बड़ी प्रियोजनाओं के प्रियोजनाओं सुरुप मुख्यर उपसे किस वरख के लोग विस्थापित होते हैं तो जन्जाती और जो दलित समुधाय होते हैं वो लोग वरहित प्रियोजनाओं के विरुद चलाए गए किसी एक आंदोलन का नाम तो एक नर्मदा बचाओ आंदोलन था नर्मदा बचाओ जो सर्दास रोवर बांद बनाया गया था उसके विरुद चलाया गया था यह ठीक है UNDP सव्यूंगत राश्टर विकास कारिय करम means United Nation Development Program यह फिर क्या कह सकते हैं सव्यूंगत राश्टर विकास कारिय करम विकास के प्रिणाम सरू प्रियान को हुए एक नुकसान का उलेख कीजिए तो ग्रीन हाउस गैसों के उत्सरजन के कार्ण जो है आरक्टिक और अंटारेक द्रूवों में बरफ का पिंगलना बाजार अर्थ्वेवस्था का प्रति रूप क्या है पुझिवाद स्वतंतरता खुली प्र्तियोगिता और मुक्त बाजार पर आधारी थे बाजार अर्थ्वेवस्था ठीक है तो बस यह ही था लास्ट चैप्टर था ये थांकु सो मच